Good morning friends, study shot में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज बात करने वाले हैं binary to decimal और decimal to binary conversion के बारे में कि कैसे एक binary number को हम Decimal में कन्वर्ट करते हैं और Decimal को binary में कन्वर्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ट्राई करेंगे binary को Decimal में कन्वर्ट करने की। तो binary number को Decimal में कन्वर्ट करेंगे तो इसके लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, मान लीजिए one zero one zero one one, ये एग्जाम्पल है हमारा। क्योंकि आपको पता है binary का आधार जो है वो टू होता है, तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। और आपको इसको कन्वर्ट करना है, किस में कन्वर्ट करना है, टेन वाले आधार में, यानी Decimal वाले नंबर के अंदर कन्वर्ट करना है। तो हमको क्या करना है, पहला स्टेप हमने क्या करना है, इसको रीराइट करेंगे one zero one zero one one, इस तरीके से ये हमारा binary number है। अब हमको क्या करना है, ये जो दो आधार है इसी का हमने यूज़ करना है। तो फर्स्ट वाली जो डिजिट है, इधर से यूनिट डिजिट है, उसके नीचे हमने क्या लिखना है, टू की पावर जीरो लिखना है, इधर दो की पावर एक लिखना है, और इसी तरीके से टू रेज टू पावर कितना होता है, टू होता है, वो इधर लिख देना है। इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर आपको लिखते जाना है। टू की पावर थ्री हो जाएगा, इधर हो जाएगा टू की पावर फोर, और यहाँ पे हो जाएगा टू की पावर फाइव। तो ये हमने फर्स्ट स्टेप करना है, ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, इसका जितना भी रिजल्ट आएगा इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है। अब two raise to power zero, आपको पता है मैथमेटिक्स के अंदर रूल है कि अगर किसी की पावर, किसी भी नंबर की पावर कितनी है, जीरो है, तो उसका रिजल्ट आने वाला है वन। तो उसी तरीके से टू की पावर जीरो का रिजल्ट भी कितना आएगा, वन। तो वन इंटू वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसके अंदर हमने करना है ऐड, क्या ऐड करना है, अब यहाँ पे टू की पावर वन है, तो टू की पावर वन मतलब टू, टू इंटू वन, ये ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ही हो जाएगा। फिर से हमको ऐड करना है, यहाँ पे टू की पावर टू है, टू की पावर टू होता है four, four into zero, four into zero यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आपको इधर प्लस करना है। फिर टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री होता है एट, एट इंटू वन तो एट ही आ जाएगा, एट आपको यहाँ पे ऐड करना है। टू की पावर फोर होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू जीरो कितना हो जाएगा, फिर से जीरो हो जाएगा। और टू की पावर फाइव होता है थर्टी टू, और थर्टी टू इंटू वन कितना हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा। अब आपको थर्ड स्टेप के अंदर क्या करना है, इन सबको जोड़ देना है। थर्टी टू और एट कितना हो गया, चालीस हो गया, चालीस दो बयालीस और एक तिरतालीस, तो फोर्टी थ्री आ जाएगा आपका आंसर। ये ही आपकी क्या है, Decimal number में कन्वर्ट हो गया। अब हम इसका उल्टा देखेंगे, उल्टा देखेंगे मतलब इस इस जो Decimal number है इसको हम binary में कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो हमारे पास नंबर है मान लो फोर्टी थ्री, तो फोर्टी थ्री है हमारा Decimal के अंदर और इसको कन्वर्ट करना है हमारे को binary number के अंदर, यानी दो आधार वाली संख्या में कन्वर्ट करना है। तो हमको क्या करना है, फोर्टी थ्री को हम लेंगे और इस तरीके से, जिस तरीके से हम एलसीएम निकालते थे बचपन में, उसी तरीके से हमको इसको सॉल्व करना है। लेकिन हमेशा दो से ही इसको डिवाइड करना है, दो से ही भाग देना है, क्योंकि इसका जो आधार होता है वो दो होता है।
तो टू टू जा फोर हो जाएगा, टू वन जा टू। यहाँ पे शेषफल कितना बच गया, एक बच गया, वो इसकी आपको सामने लिखना है। इस तरीके से आपको करते जाना है। दो दाया बीस होता है और उसके बाद में एक आपका फिर से रिमाइंडर बच गया, वो इसके जस्ट सामने लिखना है। अब आपको फिर क्या करना है, फिर से यही काम करना है। टू फाइव जा कितना हो गया, टेन हो गया और रिमाइंडर बच गया जीरो, वो आपको इसके सामने लिख देना है। अब टू टू जा कितना हो गया, फोर हो गया और रिमाइंडर बच गया वन, तो वो इसके सामने लिख देना है। अब बात आ गई टू वन जा टू की और रिमाइंडर आ गया कितना, जीरो, तो जीरो रिमाइंडर आ गया। अब जहां पर अपने को लास्ट में वन मिल गया वहां पे आपको रुक जाना है। अब आपको क्या करना है, अब आपको नीचे से ऊपर की तरफ राइट करना है, तो आपको ये नंबर मिल जाएगा। इस डायरेक्शन के अंदर आपको राइट करना है। मान लो पहले लिखेंगे वन, फिर लिखेंगे जीरो, फिर वन, फिर जीरो, फिर वन, फिर वन, तो आपका binary number क्या हो जाएगा, one zero one zero one one. यही हमारा Decimal था, सॉरी binary number था। आप देख लीजिए यहाँ पे आप मैच करवा सकते हैं one zero one zero one one. इसी को हमने पहले Decimal के अंदर कन्वर्ट किया और इसी Decimal को लेकर के हमने अब इसको binary में कन्वर्ट कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि binary के अंदर ये नंबर कन्वर्ट हो चुका है। तो इस प्रकार से आपको करना है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको binary to decimal, binary to decimal conversion और इसका vice versa यानी decimal to binary conversion जो है समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और आगे ही ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।